हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल logicpathshala में। सो फ्रेंड्स, आज हम कवर करने वाले हैं October 2023 के Monthly Current Affairs और यहाँ पे हम कवर करेंगे आज इस वीडियो में सभी National news और सभी Obituaries news। तो सभी इंपॉर्टेंट पूरे October महीने के Current Affairs को यहाँ हम कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, आप अपने पूरे मंथ के Current Affairs को रिवाइज कर सकते हैं। Very important video for your revision point of view. तो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे National news की। और फ्रेंड्स, पीडीएफ आप सोचेंगे कहाँ मिलेगा, तो पीडीएफ याद रखिएगा, पीडीएफ आप लोगों को हमारे टेलीग्राम से मिलेगा, logicpathshala16 जिसका नाम है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है, India secured which rank in global innovation index 2023। So global innovation index जो है इसमें भारत ने कौन सी रैंक हासिल की है? तो इंडिया जो है इसमें रहा है फोर्टीथ यानी चालीसवें नंबर पे इंडिया को इसमें रैंक मिली है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में। ये इस इंडेक्स का कौन सा एडिशन है? याद रखना है सिक्सटीन्थ एडिशन। अच्छा, बात करें ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में टॉप किसने किया, तो टॉप किया है स्विट्ज़रलैंड ने और इस इंडेक्स को पब्लिश किया वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने। तो ये हमारे पॉइंट्स हो गए जो हमें याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, South South Knowledge Sharing Series Conference organised by which of the following. तो इस कॉन्फ्रेंस को किसने ऑर्गेनाइज किया? तो इसको ऑर्गेनाइज किया किसने? वर्ल्ड बैंक ने। इस कॉन्फ्रेंस की थीम रखी गई थी जो कि है digital public infrastructure the India story. और एक और पॉइंट कि इस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किसने किया था, तो वर्चुअली तरीके से श्री राजीव चंद्रशेखर जो कि यूनियन मिनिस्टर हैं state for skill development entrepreneurship के, इन्होंने वर्चुअली इस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट किया था। तो पूछ सकते हैं कॉन्फ्रेंस में किसने पार्टिसिपेट किया। अगला question, union home minister Amit Shah chaired the thirty first meeting of the northern zonal council held in which city. Amit Shah ने किस शहर में आयोजित उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की इकतीसवीं बैठक जो हुई थी उसकी अध्यक्षता की। अब ये तो पता चल गया कि अध्यक्षता की अमित शाह ने, लेकिन ये बैठक कहाँ पे हुई थी, तो ये बैठक हुई थी आपके अमृतसर में। ठीक है, तो दो तीन पॉइंट याद रखिएगा, इसका एडिशन थर्टी फर्स्ट था, अध्यक्षता की थी अमित शाह ने और बैठक कहाँ पे हुई थी? अमृतसर में। तो ये यहाँ से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। Next question, the fourth edition of Indo Latin America cultural festival organised by Indian Council for Culture Relations began in which city. तो ये जो फेस्टिवल था इसे ऑर्गेनाइज किया था भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद ने और ये इसका कौन सा एडिशन था? चौथा एडिशन था। ये इस फेस्टिवल का जो फोर्थ एडिशन था किस शहर में शुरू हुआ, तो ये शुरू हुआ आपका न्यू दिल्ली में।
इसमें टोटल थ्री कंट्रीज़ के थर्टी फोर आर्टिस्ट ने पार्टिसिपेट किया और तीन कंट्रीज़ कौन सी थी? Colombia, Ecuador and Chile. So याद रखेंगे तीन कंट्रीज़ थी, इसलिए ये कंट्रीज़ पूछ सकती हैं। Next, India will host which edition of the Pacific Asia Travel Association Travel Mart at Pragati Maidan in Delhi. तो दिल्ली के प्रगति मैदान में Pacific Asia Travel Association Travel Mart के किस संस्करण की मेजबानी भारत ने करी? तो भारत ने इसकी करी फोर्टी सिक्स जो सेशन हुआ था इसकी मेज़बानी। अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाता कि जो फोर्टी सिक्स सेशन था उसकी मेज़बानी किस देश ने करी, तब आपका आंसर होता इंडिया ने। तो इस तरह से हमारे जो क्वेश्चन होते हैं ना फ्रेंड्स एग्जाम में, वो हमसे आगे पीछे करके पूछ लेते हैं। सो हर एक तरीके से अगर आपको क्वेश्चन पता है देन आप स्मार्टली जो है उसका आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state और UT government has introduced a 15 point winter action plan to tackle air pollution in the upcoming winter season. आने वाले विंटर सीजन में मौसम में वायु प्रदूषण से निपटने के लिए जो 15 पॉइंट का विंटर एक्शन प्लान है, इस योजना को किसने शुरू किया? तो ये योजना शुरू करी दिल्ली गवर्नमेंट ने। मेन पर्पज़ यही था कि दिल्ली में जो पॉल्यूशन है उससे टैकल करना और वहाँ की जो एयर क्वालिटी है उसको इम्प्रूव करना, यही इसका मेन पर्पज़ है। Next question, Prime Minister Narendra Modi ji has inaugurated the country's first hitech sports training centre for Divyangjan in which city? Modi ji ने किस शहर में दिव्यांगजनों के लिए देश के पहले उच्च तकनीक खेल प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया? तो फ्रेंड्स, इस सेंटर का उद्घाटन किया गया है ग्वालियर में। इस इनिशिएटिव का उद्देश्य क्या है कि जो दिव्यांगजन है देखिए, वो उनको भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिले स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करने की, टैलेंट वो अपना एनहेंस कर सकें और अलग अलग स्पोर्ट्स में वो पार्टिसिपेट करें। तो इसी उद्देश्य से इस सेंटर को कहाँ पे खोला गया है? ग्वालियर शहर में। नेक्स्ट है, who launched Navy's updated indigenous programme जिसका नाम है स्वावलंबन 2.0। तो स्वावलंबन 2.0 को लॉन्च किसने किया है? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने। स्वावलंबन 2.0 एक दो दिन का नेवल इनोवेशन और इंडिजीनियस ऑर्गेनाइजेशन था जिसे न्यू दिल्ली में किया गया था। तो ये भी बन सकता है क्वेश्चन कि कहाँ पे जो है प्रोग्राम किया गया, तो इसका आयोजन हुआ था न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, Basohli pashmina is one of the oldest traditional handicraft जो कि जम्मू कश्मीर से है। जम्मू कश्मीर के किस डिस्ट्रिक्ट से है जिसे जीआई टैग मिला है? तो ये है जम्मू कश्मीर के कठुआ डिस्ट्रिक्ट से बसोहली पश्मीना, और अब इसे जीआई टैग दिया गया। बसोहली पश्मीना से काफ़ी प्रोडक्ट जो है बनाए जाते हैं जिसमें इंक्लूड हैं जैसे शॉल, मेंस एंड वुमेन दोनों के लिए मफलर्स हो गए, ब्लैंकेट, बास्केट। तो ये सब जो है प्रोडक्ट बनते हैं किससे? बसोहली पश्मीना से।
नेक्स्ट है देखिए डिफेंस मिनिस्टर, ओके स्वावलंबन 2.0 देखिए कौन से शहर में किया गया, तो ये हमने अभी किया था। क्वेश्चन देखिए दूसरे तरीके से बन गया यहाँ पे, तो यहाँ पे आंसर होगा न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which city of India will the sixteenth agricultural science congress be organised. सोलहवीं जो कृषि विज्ञान कांग्रेस है भारत के किस शहर में आयोजित की गई, तो इसका आयोजन कहाँ पे किया गया? भारत के कोची शहर में। इसे इनॉग्रेट किया जो फिशरीज एनिमल हस्बेंड्री मिनिस्टर हैं परसोत्तम रूपाला ने। इसे ऑर्गेनाइज किया national academy of agriculture science के द्वारा। Next, which district has become the first district to grant access to smart classroom in all government schools? कौन सा जिला सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट कक्षाओं तक पहुंच प्रदान करने वाला पहला जिला बन गया है? सो फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा बन गया है? Answer is Bareilly district. Next question, Nokia has launched a first of its kind six G lab in which city to contribute to the Bharat six G vision. तो नोकिया ने भारत सिक्स जी विजन में योगदान के लिए किस शहर में अपनी तरह की पहली सिक्स जी जो लैब है इसे लॉन्च की है? तो यहाँ पे सिंपल हमें सिटी का नाम बताना है, कौन से शहर में लॉब ये जो लैब है लॉन्च की गई, बेंगलुरु शहर में। नेक्स्ट है, which city has inaugurated India's first solar powered 23 kilometre long covered solar roof top. तो पूरा देखिए जो ये, जो ये रोड है ना, ये पूरी 23 किलोमीटर लंबी है और ऊपर से ना ये आप देख सकते हैं इस तरह से पूरी ये सोलर से कवर है, सोलर पैनल से कवर है, पूरी ये सोलर रूफ टॉप है। और इतनी लंबी इंडिया की ये पहली जो है सोलर छत है और इसका उद्घाटन कौन से शहर में किया गया है? आंसर इज हैदराबाद शहर में। अगला क्वेश्चन है, who will inaugurate the ninth G twenty parliamentary speaker summit in New Delhi. New Delhi में देखिए जो G twenty parliamentary speaker summit था जिसका कौन सा एडिशन हुआ? नाइन्थ एडिशन। तो इस एडिशन को इनॉग्रेट किसने किया? आंसर है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। इस समिट का उद्देश्य था कि जो ग्लोबल गवर्नेंस है उसमें पार्लियामेंट्री डायमेंशन को भी लेके आना और इस बार इसकी थीम है one earth one family one future. Next question, the government of India has started the residential education scheme और स्कीम का नाम रखा है श्रेष्ठ। ये स्कीम किस कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए शुरू की गई है? तो श्रेष्ठ जो कि एक आवासीय शिक्षा योजना है, इसे शुरू किया गया शेड्यूल कास्ट के स्टूडेंट्स के लिए। तो उनकी अपलिफ्टमेंट, भाई उनका सोशियो इकोनॉमिक जो है उत्थान हो सके और उनका कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट के लिए इस स्कीम को सेंट्रल गवर्नमेंट ने शुरू किया।
Next question, Union Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying Parshottam Rupala has inaugurated the sixteenth edition of Agriculture Science Congress in which city? तो इन्होंने किस शहर में देखिए कृषि विज्ञान कांग्रेस के सोलहवें संस्करण का उद्घाटन किया है? तो कौन से शहर में किया? कोच्चि में। और इसे ऑर्गेनाइज किया गया National Academy of Agricultural Science के द्वारा। अगला क्वेश्चन है friends, who has recently addressed the tenth India Sweden innovation day meeting? So हाल ही में जो दसवीं भारत स्वीडन इनोवेशन डे की मीटिंग हुई थी, इस मीटिंग को संबोधित किसने किया? सही आंसर है यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह ने इस मीटिंग को संबोधित किया। दोनों कंट्रीज़ के जो डिप्लोमेट रिलेशंस की 75 एनिवर्सरी थी उसको यहाँ पे कमेमोरेट किया गया, यानी सेलिब्रेट किया गया। Next question, what is the rank of India in global hunger index 2023? So हाल ही में जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स आई उसमें भारत कौन से रैंक पे रहा? तो इंडिया को इसमें रैंक मिली वन हंड्रेड इलेवेंथ। और इस इंडेक्स में टॉप फाइव कंट्रीज़ पे कौन है देखिए, तो पहले पे है बेलारूस, सेकंड पे है बोस्निया हर्जेगोविना, थर्ड पे चिली, फोर्थ पे चाइना है एंड फिफ्थ पे कौन सी कंट्री है? Croatia. Next question, the eighth BRICS international competition conference was held in which city? तो आठवां जो ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता सम्मेलन है, ये सम्मेलन किस शहर में हुआ? तो इसका आयोजन किया गया फ्रेंड्स कहाँ पे? नई दिल्ली में। और इस कॉन्फ्रेंस की थीम रही new issues in competition law and policy, dimensions, perspectives and challenges. Next question है, the Indian government will organise World Food India 2023 in which city? तो वर्ल्ड फूड इंडिया जो है ये कौन से शहर में देखिए इसका आयोजन हुआ? तो फ्रेंड्स इसका जो आयोजन है वो किया गया आपका नई दिल्ली में। वर्ल्ड फूड इंडिया एक अपॉर्चुनिटी है ग्लोबल इंडस्ट्री लीडर्स के लिए ताकि वो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में कोलैबोरेट यानी सहयोग और नवाचार कर सकें। तो उसके लिए एक अपॉर्चुनिटी, एक अवसर है world food India. Next question, Bihar industries department है organised an investor summit in which city? Bihar industry जो डिपार्टमेंट है उन्होंने किस शहर में इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया? तो इस समिट का आयोजन किया गया फ्रेंड्स बेंगलुरु शहर में। अगली न्यूज़ देखिए क्या है, who has launched the India jewellery shopping festival in New Delhi? India jewellery shopping festival का शुभारंभ नई दिल्ली में किसने किया? तो ये शुभारंभ किया है road transport minister Nitin Gadkari ji ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has inaugurated the twenty six energy technology meet at Bharat Mandapam New Delhi? तो छब्बीसवीं ऊर्जा प्रौद्योगिकी बैठक जो हुई, इस बैठक का उद्घाटन किया है हरदीप सिंह पुरी ने। इस बैठक का मेन उद्देश्य क्या था? To provide a common forum for refiners and technology service providers. जितने भी रिफाइनर और प्रौद्योगिकी सेवा प्रोवाइडर हैं उनको देखिए एक कॉमन, एक साझा मंच प्रोवाइड करना, जो भी उनके रिसेंट एडवांसमेंट है, ताकि वहाँ पे उसकी प्रदर्शनी वो बता सकें, तो उसके लिए कॉमन प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना। नेक्स्ट है, which city has set to become India's first wetland city? Very important, Bharat का कौन सा शहर पहला वेटलैंड सिटी बनने के लिए तैयार है? तो कौन सा शहर है? उदयपुर शहर। उदयपुर शहर को क्या कहते हैं? सिटी ऑफ लेक्स के नाम से बहुत फेमस है। Prime Minister Narendra Modi ji has inaugurated which edition of International Olympic Committee session at the Jio World Centre in Mumbai? तो इस कमेटी का कौन सा एडिशन है जिसे अभी मोदी जी ने इनॉग्रेट किया? तो याद रखिएगा, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का one forty first edition prime minister Modi ji ने इन कहाँ इनॉग्रेट किया, कहाँ पे? मुंबई शहर में। दूसरी बार जो है इंडिया इस जो है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सेशन को होस्ट कर रहा है। इससे पहले इंडिया ने 1983 में इसे होस्ट किया था, तब ये हुआ था न्यू दिल्ली में। और कौन सा सेशन था? इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का था एटी सिक्स्थ सेशन, जिसे इंडिया ने होस्ट किया था। Next question, the fifth and concluding event of the women and water dialogue series has been organised in which city? Women and water dialogue series का पांचवा जो समापन कार्यक्रम है किस शहर में आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन किया गया प्रयागराज में। Next question, who has launch the trailer of enthralling animated series Bharat है हम इन न्यू दिल्ली? सो ये एक मनोरंजक एनिमेटेड श्रृंखला है भारत है हम, और इसका जो ट्रेलर है किसने लॉन्च किया है? आंसर अनुराग ठाकुर ने। नेक्स्ट देखिए, which edition of Ladakh Zanskar festival, जिसे जांस्कर कारगिल में इनॉग्रेट किया गया, तो इसका कौन सा एडिशन हुआ? तो इसका हुआ था एट्थ एडिशन। और इस एडिशन को इनॉग्रेट किसने किया ये भी पूछ सकते हैं, तो उनका नाम है कैचो महबूब अली खान। ये फ्रेंड्स कमिश्नर सेक्रेटरी हैं टूरिज्म एंड कल्चरल, मतलब यूटी जो लद्दाख है वहाँ के टूरिज्म और कल्चर के कमिश्नर सेक्रेटरी हैं। इन्होंने जो है इसके आठवें सेशन को इनॉग्रेट किया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has inaugurated Nagaland's first medical college? Nagaland का पहला मेडिकल कॉलेज है जिसका नाम रखा गया है Nagaland institute of medical sciences and research. इस कॉलेज को कोहिमा नागालैंड में किसने इनॉग्रेट किया? तो health minister doctor Mansukh Mandaviya ji ने इसे इनॉग्रेट किया। नागालैंड की फॉर्मेशन हुई थी फर्स्ट दिसंबर 1963 को। कैपिटल है कोहिमा, चीफ मिनिस्टर है नेफ्यू रियो और गवर्नर है La Ganesan. Next, Union Ministry for Fisheries Parshottam Rupala has begun the tenth phase of Sagar Parikrama from which city? Parshottam Rupala ने किस शहर से सागर परिक्रमा के दसवें चरण की शुरुआत की? तो इसकी शुरुआत कहाँ से की गई? चेन्नई शहर से। ये जो कार्यक्रम है सागर परिक्रमा, इसका मेन पर्पस क्या था कि जो फिशरमैन है उनके सामने देखिए जो जो चैलेंजेस आते हैं, जो उनकी ज़रूरतें हैं, उसको समझने के साथ इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन है, according to government data the female labour force participation rate, तो कंट्री में देखिए जो महिला श्रम बल भागीदारी दर है वो 2023 में 4.2 परसेंट से बढ़कर कितना परसेंट हो गया है? तो करंट ये हो गया है 37 percent. Next question, on the auspicious occasion of Navratri prime minister Modi ji ने एक गरबा सॉन्ग जिसका टाइटल है माड़ी, इसे रिलीज़ किया। ये सॉन्ग किसके द्वारा गाया गया? तो ये सॉन्ग गाया किसने है? दिव्या कुमार ने। ठीक है, तो आपको ये भी पूछ सकते हैं कि जो माड़ी एक नया गरबा सॉन्ग है, इस सॉन्ग को रिलीज़ किसने किया? यहाँ से ये भी पूछ सकते हैं, आपका आंसर होगा प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, prime minister Modi ji has inaugurated the which edition of global maritime India summit 2023। So Modi ji ने ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट के किस संस्करण का उद्घाटन किया? तो इसके अभी तीसरे जो तीसरा एडिशन था इसको इनॉग्रेट किया मोदी जी ने। ये जो समिट है ये एक एक्सीलेंट प्लेटफॉर्म है, जितने भी अट्रैक्टिंग इन्वेस्टमेंट है हमारी कंट्री के मैरीटाइम सेक्टर में, तो उनको आकर्षित करने के लिए एक उत्कृष्ट मंच प्रदान करता है ये समिट। नेक्स्ट है, union home minister Amit Shah has inaugurated the Samau Shaheed memorial and library in which city? Samau Shaheed स्मारक और पुस्तकालय का उद्घाटन किया अमित शाह ने। अगर पूछें कहाँ पे किया गया, तब आंसर होगा गांधीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following women police station, जो कि पहला वुमेन सेंट्रिक पुलिस स्टेशन बना जिसे आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है, तो कौन सा है पुलिस स्टेशन? भोपाल महिला थाना। नेक्स्ट है, what is the rank of India in global pension index 2023? वैश्विक पेंशन सूचकांक में भारत कौन से स्थान पे रहा है? तो इंडिया को इसमें रैंक मिली है फोर्टी फिफ्थ। नंबर वन पे कौन सी कंट्री रही इसमें? नीदरलैंड्स।
Next question, education minister Dharmendra Pradhan has launched the India Skills 2023 competition in which city? Dharmendra Pradhan ji ने किस शहर में इंडिया स्किल प्रतियोगिता की शुरुआत की? तो इसकी शुरुआत कहाँ पे की गई? नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने देखिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया इसरो के एम्बिशियस चंद्रयान थ्री मिशन पर स्कूल स्टूडेंट्स के लिए। तो स्कूल स्टूडेंट के लिए जो ये वेब पोर्टल लॉन्च किया गया, इस वेब पोर्टल का नाम क्या है ये बताना है। तो इस वेब पोर्टल का नाम क्या रखा गया? अपना Chandrayaan. Next question, ISRO has successfully tested the crew escape system of country's first human space flight mission Gaganyaan from which space centre? तो इसरो ने किस अंतरिक्ष केंद्र से देश के पहले जो मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन गगनयान है, गगनयान का जो क्रू एस्केप सिस्टम है, इसको सफलतापूर्वक टेस्ट किया? तो ये टेस्ट किया इसरो ने कहाँ से? सतीश धवन स्पेस सेंटर से। इसरो की बात करें, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसकी फॉर्मेशन हुई 15 अगस्त 1969 को। हेडक्वार्टर इसका है बेंगलोर में और एस सोमनाथ है करंट में इसरो के chairman. Next question, according to which market intelligence India surpasses Japan to become second largest economy in Asia by 2030? तो किस मार्केट इंटेलिजेंस के अनुसार उन्होंने ऐसा कहा है कि भारत 2030 तक जापान को पीछे छोड़कर एशिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा? ऐसा किसने कहा है? एस एन पी ग्लोबल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Amit Shah has inaugurated India's first liquid nano di ammonia phosphate plant. तो कौन से शहर में जो है इस प्लांट को इनॉग्रेट किया गया? तो फ्रेंड्स इसको इनॉग्रेट किया है, किया गया अहमदाबाद में। और किसने इनॉग्रेट किया अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछे तो ये किया अमित शाह ने। नेक्स्ट है, रिसेंटली देखिए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपार आईडी जो है इस इनिशिएटिव को शुरू किया। What is the full form of APAAR ID? APAAR ID का जो पूरा नाम है वो है automated permanent academic account registry ID. ये आईडी क्या है? देखिए इसमें स्टूडेंट्स की ना पूरा डेटा होगा, यानी उनके अकेडमिक डेटा से लेके उनकी डिग्री, उनकी स्कॉलरशिप, उन्हें कोई अवार्ड मिला है, जो भी स्टूडेंट को क्रेडिट मिला है, वो सभी डिजिटली तरीके से यहाँ पे स्टोर होगा। इस तरह से आप इसको समझ सकती हैं। Which of the following has recently unveiled its indigenously built the Vikram first rocket? तो विक्रम फर्स्ट रॉकेट जो है इसको अभी इसका अनावरण किसने किया है? स्काई रूट एरोस्पेस ने। Next question, recently prime minister Narendra Modi ji ने प्रगति मीटिंग के कौन से एडिशन की अध्यक्षता की? तो अभी रिसेंटली इसके फोर्टी थर्ड मीटिंग थी जिसकी अध्यक्षता की किसने? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। नेक्स्ट है United Nation Forum on Forest meeting has organised. तो ये जो मीटिंग है इसे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने ऑर्गेनाइज किया। ये मीटिंग कौन से शहर में हुई थी? तो ये मीटिंग हुई थी कहाँ पे? देहरादून में।
नेक्स्ट देखिए, विमर्श जो कि एक नेशनल हैकाथॉन है 5G technology पे, ये हैकाथॉन कौन से शहर में कंडक्ट किया गया? तो इस इस हैकाथॉन को कंडक्ट कहाँ पे किया गया? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chanakya defence dialogue 2023 has been organised by which of the following. तो चाणक्य डिफेंस डायलॉग का आयोजन किसके द्वारा किया गया? तो इंडियन आर्मी ने जो है फ्रेंड्स इसका आयोजन किया। और इसका आयोजन इंडियन आर्मी ने कहाँ पर किया ये भी याद रखिएगा, न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट है, prime minister Narendra Modi ji has inaugurated which edition of Indian mobile congress at Bharat Mandapam New Delhi. तो मोदी जी ने भारत मंडपम में भारतीय मोबाइल कांग्रेस के सेवेंथ सेशन जो है इसका उद्घाटन किया है और इस सेशन की थीम क्या रखी गई? Global digital innovation. Next question, Airbus tie up with which IIT to promote aerospace education. तो जो एरोस्पेस एजुकेशन है उसको बढ़ावा देने के लिए अभी एयरबस ने किस आईआईटी के साथ में समझौता किया है? तो ये समझौता किया है अभी आईआईटी कानपुर के साथ। सो, यहाँ पे फ्रेंड्स हमारी सभी National news कंप्लीट हो गई हैं। अब Obituaries news की बात करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए, Louise Gluck the winner of Nobel prize. तो ये नोबेल प्राइज़ विनर रही हैं। अब इनकी हाल ही में देखिए डेथ हुई है, निधन हुआ है। When did she get the Nobel prize in literature? इन्हें मिला था लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ और कब मिला था इन्हें? Answer is 2020। Very important, 2020 में रिसेंटली देखिए इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था लिटरेचर में और हाल ही में फ्रेंड्स इनकी अभी, इनका अभी निधन हुआ है। Next question, Richard Roundtree passed away recently, who was he? Richard Roundtree जिनका भी हाल ही में निधन हो गया वह कौन थे? तो ये थे फर्स्ट ब्लैक एक्शन हीरो। तो ये कौन थे? Richard Roundtree. Next, politician Li Keqiang has passed away, he was the former prime minister of which country? तो पॉलिटिशियन ली केकियांग ये किस कंट्री के पूर्व प्रधानमंत्री थे? सही आंसर होगा चाइना। चाइना के ये प्राइम मिनिस्टर कब से कब तक रहे थे? 2013 से 2023 तक ये यहाँ के रहे थे प्राइम मिनिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bishan Singh Bedi has passed away, he was associated with which sport? तो बिशन सिंह बेदी जी की बात करें, इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से था? इनका संबंध था क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Manohar Singh Gill passed away recently at the age of 86, who was he? Manohar Singh Gill ये कौन थे? तो ये फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। और फ्रेंड्स इनकी बात करते हैं तो ये इलेवेंथ नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे भारत के। इनको एक, अ, इम्पॉर्टेंट अवार्ड भी मिला था जो कि था पद्म विभूषण। कब मिला था इन्हें? 2000 में। तो यहाँ से भी बन सकता है क्वेश्चन, किस वर्ष इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Padmashri awardee Daya Bai Shastri passed away recently, who was he? Dahiya Bai Shastri ji की बात करती हैं तो ये कौन थे? ये संस्कृत स्कॉलर थे। अब देखिए इनको पद्मश्री अवार्ड मिला तो किस ईयर में मिला, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ज़रूर। तो इन्हें कहाँ कब मिला था? 2016 में। तो लिटरेचर और एजुकेशन में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा उसके लिए उनको 2016 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, P V Gangadharan passed away recently at the age of 80, who was he? P V Gangadharan की बात करती हैं तो ये कौन थे? ये फिल्म प्रोड्यूसर थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। अगला क्वेश्चन है, S Sachidananda Murthy has passed away, he was a famous personality of which field? S Sachidananda Murthy ji की बात करती हैं तो ये इनका संबंध जर्नलिज्म से था। ऑल्सो देखिए इनो ये जो हैं एडिटर गिल्ड ऑफ इंडिया के जनरल सेक्रेटरी के मेंबर रहे, मतलब जनरल सेक्रेटरी के पद पर इन्होंने काम किया था और प्रेस काउंसिल के ये मेंबर भी रहे थे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे आज की Monthly Current Affairs के सभी National news और सभी Obituaries news यहाँ कंप्लीट होती है। मैं आशा करती हूँ कि फ्रेंड्स इससे आपका पूरे महीने के जो न्यूज़ हैं वो रिवाइज हो गई होंगी। तो रिवीजन ज़रूर करें। अगर आप डेली Current Affairs फॉलो कर रही हैं तो वीकली और मंथली रिवाइज ज़रूर करें, तभी आप अपने करंट अफेयर के सेशन को स्ट्रॉन्ग कर सकती हैं। सो, चलिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट सेशन में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you so much for watching this video.